हेलो प्यारे बच्चों, तो आइए आज हम पढ़ेंगे एक नया अध्याय। तो बच्चों बेसिकली ये हम पढ़ने जा रहे हैं रहीम के दोहे और ये हमारी स्पर्श पाठ्यपुस्तक कक्षा नौ से लिया गया है। तो हम दोहों की व्याख्या करने से पहले एक बार इसके लेखक जो हैं, कवि जो हैं रहीम, उनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो रहीम का जन्म लाहौर, अब जो पाकिस्तान में है बच्चों, उसमें उनका जन्म हुआ था सन पंद्रह सौ छप्पन में। इनका पूरा नाम अब्दुल रहीम खान खाना था। रहीम अरबी, फारसी, संस्कृत और हिंदी के अच्छे जानकार थे। इनकी नीतिपरक उक्तियों पर संस्कृत कवियों की स्पष्ट छाप परिलक्षित होती है। रहीम मध्ययुगीन दरबारी संस्कृति के प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं। अकबर के दरबार में हिंदी कवियों में इनका महत्वपूर्ण स्थान था। रहीम अकबर के नवरत्नों में से एक थे। रहीम के काव्य का मुख्य विषय श्रृंगार, नीति और भक्ति है। रहीम बहुत लोकप्रिय कवि थे। इनके दोहे सर्वसाधारण को आसानी से याद हो जाते हैं। इनकी नीति परक दोहे ज़्यादा प्रचलित हैं, जिनमें दैनिक जीवन के दृष्टांत देकर कवि ने उन्हें सहज, सरल और बोधगम्य बना दिया है। रहीम को अवधि और ब्रज भाषा पर समान अधिकार था, दोनों ही भाषाओं पर। इन्होंने अपने काव्य में प्रभावपूर्ण भाषा का प्रयोग किया है। रहीम की प्रमुख कृतियां हैं रहीम सतसई, श्रृंगार सतसई, मदनाष्टक, रास पंचाध्यायी, रहीम रत्नावली, बरवै, भाषिक भेद वर्णन, ये सभी कृतियां रहीम ग्रंथावली में समाहित हैं। प्रस्तुत पाठ में रहीम के नीतिपरक दोहे दिए गए हैं। ये दोहे जहां एक और पाठक को औरों के साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए इसकी शिक्षा देते हैं, वहीं मानव मात्र को करणीय और अकरणीय आचरण की भी नसीहत देते हैं। इन्हें एक बार पढ़ लेने के बाद भूल पाना संभव नहीं है और उन स्थितियों का सामना होते ही इनका याद आना लाजमी है, इनका जिस जिनका इसमें चित्रण है। तो बच्चों ये था इसके कवि रहीम के बारे में। अब हम इनके दोहे वन बाय वन पढ़ेंगे और उनका अर्थ भी समझते जाएंगे। तो पहला दोहा है बच्चों, बहुत ही फेमस है, बाकी सभी फेमस हैं और आपने सुने भी होंगे। तो पहला है, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना मिले, मिले गांठ पर जाए। तो बच्चों एग्जाम में जैसे पूछा जाता है कोई भी आपको दोहा जैसे ये आ जाएगा, फिर इसका टीचर्स आपको बोलेंगे कि आपको इसकी व्याख्या करनी है, तो आपको किस तरह करनी है वो आपको इसको डिटेल समझना पड़ेगा, तब आपको याद हो जाएगा, तो आप इजीली लिख पाओगे। तो मध्ययुगीन दरबारी संस्कृति के प्रतिनिधि कवि रहीम का कहना है कि आप इतना बड़ा ना लिख के आप सीधा भी लिख सकते हैं कि कवि रहीम का कहना है कि प्रेम वस्तुतः धागे के समान नाजुक एवं पतला होता है, जिसे कभी भी जानबूझकर नहीं तोड़ना चाहिए। अर्थात धागे के समान अखंड एवं कोमल प्रेम को अचानक से नहीं तोड़ना चाहिए। यदि धागा रूपी प्रेम एक बार टूट जाता है तो वह पहले जैसा नहीं जुड़ता। दोबारा जोड़ने पर उसमें अनिवार्यतः गांठ पड़ जाती है। अगर कोई भी धागा बच्चों एक बार टूट जाता है, अगर उसे आपको दोबारा जोड़ना हो तो ऑब्वियसली आप गांठ ही लगाओगे ना। अर्थात एक बार प्रेम का संबंध टूट जाने पर उसमें पहले जैसे आत्मीयता आत्मीयता एवं पवित्रता नहीं आ पाती। प्रेम का संबंध किसी प्रकार से दोबारा जुड़ने पर दोनों व्यक्तियों के मन में कुछ खटास रह ही जाती है। इसलिए प्रेम संबंधों की नाजुकता को ध्यान में रखकर उसे कभी टूटने नहीं देना चाहिए। समझ गए? तो अभी हम नेक्स्ट अपना दोहा पढ़ते हैं। रही मन निज मन की बिथा, मन ही राखो गोए, सुनी अठिले ही लोग सब, बांटी न लेह कोई। तो बच्चों, इस दोहे में कवि रहीम कहते हैं कि व्यक्ति को अपने मन या हृदय के दुख को अपने तक ही सीमित रखना चाहिए, उसे दूसरों के सामने प्रकट नहीं करना चाहिए, क्योंकि मन की वेदना को दूसरों के सामने व्यक्त करने से कोई भी अन्य व्यक्ति आपकी वेदना या कष्ट को आपसे साझा नहीं करता, उसे आपस में नहीं बांटता। मन की वेदना को दूसरों के सामने व्यक्त करने से लोग आपके दुख से मन ही मन खुश होते हैं, इसलिए अपनी व्यथा को अपने मन तक ही सीमित रखना चाहिए। क्लियर? अगला हमारा दोहा है, एक साधे सब सधे, सब साधे सब जाए, रही मन मूल ही सींचिबो, फूले फले अघाए। तो इस दोहे में कवि रहीम कहते हैं कि एक लक्ष्य की प्राप्ति कर लेने के बाद क्रम से अन्य सभी लक्ष्य प्राप्त हो जाते हैं। इसका मतलब क्या है? व्यक्ति को सर्वाधिक आधारभूत एवं महत्वपूर्ण लक्ष्य पर ध्यान देना चाहिए, मतलब अपना एक मेन गोल रखना चाहिए आपको, क्योंकि अगर आप उस लक्ष्य के प्राप्त की प्राप्ति पर आप लग जाते हो और वो लक्ष्य आपको प्राप्त हो जाता है, उसके प्राप्त होते ही उसके साथ लगे अनुषंगी लक्ष्य स्वतः ही प्राप्त हो जाते हैं। मतलब जो छोटे छोटे और भी लक्ष्य होते हैं वो अपने आप ही पूरे हो जाते हैं। जिस तरह ये इन्होंने एग्जाम्पल दिया है, जैसे किसी वृक्ष की जड़ की सिंचाई करने पर उस पर लगने वाले फल फूल सभी को पर्याप्त पोषण हो जाता है एवं उसे भरपूर मात्रा में पाकर हम तृप्त हो जाते हैं। ठीक उसी तरह जड़ समान मूल लक्ष्य की प्राप्ति होने पर अन्य लक्ष्य स्वतः ही हासिल कर लिए जाते हैं। अर्थात जो व्यक्ति इस सृष्टि के मूल परमात्मा को ध्यान करता है वह सब प्रकार के सांसारिक फलों को प्राप्त कर कर तृप्त हो जाता है।
ठीक है, अभी नेक्स्ट है, नेक्स्ट दोहा, चित्रकूट में रमी रहे रहीमन अवध नरेश, जहाँ पर विपदा पड़त है सो आवत यह देश। कवि रहीम कहते हैं कि चित्रकूट इतना मनोरम एवं शांति प्रदान करने वाला प्रदेश है कि जिस व्यक्ति पर भी विपत्ति आती है वह इसी प्रदेश में शांति पाने के लिए चला आता है। अयोध्या के राजा राम भी विपत्ति काल में इसी प्रदेश में चले गए थे। इस दोहे में चित्रकूट के मोहक प्राकृतिक सौंदर्य को सामने लाने की कोशिश की गई है। अभी हम अपना पांचवा दोहा पढ़ते हैं। दीरख दोहा अर्थ के आखर थोरे आही, ज्यों रहीम नट कुंडली सिमटी कूदी चढ़ी जाही। कवि रहीम का कहना है कि अत्यंत थोड़े से अक्षर वाले दोहे छंद के अंतर्गत बहुत गहरा एवं व्यापक अर्थ छिपा होता है। जिस प्रकार एक कुशल नट या बाजीगर अपने शरीर को सिमटाकर छोटे मुंह वाली कुंडली के बीच से कुशलतापूर्वक निकल जाता है, ठीक उसी प्रकार कुशल दोहाकार सीमित शब्दों के माध्यम से बहुत ही गहरी एवं अर्थपूर्ण बातें कह जाता है। यहाँ तक क्लियर हो गया बच्चों। अभी छठा दोहा, धनी रहीम जल पंख को लघु जिय पियत अघाय, उदधि बड़ाई कौन है जगत पियासो जाए। तो यहाँ पर इस दोहे में कवि रहीम कहते हैं कि कीचड़ का जल समुद्र के जल से अधिक महान है, जिसका पानी पीकर छोटे जीव तृप्त हो जाते हैं। समुद्र की महानता या बड़प्पन किस काम की, जो संसार के प्राणियों की प्यास ही नहीं बुझा पाता। बच्चों आपको पता है ना, समुद्र का पानी हम पी नहीं सकते, वो इतना ज़्यादा खारा होता है, इतना खारा होता है कि उसको कोई पी नहीं पाता। इतना पानी होने के बाद भी हमें ड्रिंकिंग वाटर नहीं मिल पाता, उस पानी से प्यास नहीं बुझती। संसार के प्राणी समुद्र के पास जाकर भी प्यासे ही रह जाते हैं, उनकी प्यास नहीं बुझ पाती। कवि का आशय यह है कि जो व्यक्ति किसी के काम आए वही महान होता है। सातवां अध्याय, सातवां दोहा, नाद रीझी तन देत मृग नरधन हेत समेत, ते रहीम पशु से अधिक रिझेहु कछु न देत। तो कवि रहीम का कहना है कि जिस प्रकार नाद की स्वर लहरी पर प्रसन्न होकर हिरण अपने प्राण तक न्यौछावर कर देता है, नाद होता है बच्चों ढोल की आवाज़, उसी प्रकार किसी व्यक्ति की कला पर मुग्ध होकर मनुष्य उसकी कल्याण की कामना करते हुए प्रेम पूर्वक धन अर्पित कर देता है। परंतु जो मनुष्य किसी की कला पर प्रसन्न होकर भी उसे कुछ नहीं देता, वह मनुष्य पशु से भी अधिक निम्न होता है। कवि का आशय यह है कि मनुष्य को कला की कद्र करनी चाहिए।
अभी अगला स्टेंजा है, दोहा, बिगड़ी बात बने नहीं, लाख करो किन कोय, रहीमन फाटे दूध को मथे न माखन होए। तो बच्चों, इस दोहे में रहीम जी क्या कहते हैं? रहीम अपने नीति परक दोहे में कहते हैं कि एक बार जो बात बिगड़ जाती है, वह लाख कोशिश करने पर, करने के बाद भी ठीक नहीं हो पाती। जिस तरह एक बार दूध फटने के बाद उसे कितना भी मथा जाए, उससे मक्खन नहीं निकल सकता। ठीक उसी प्रकार जब किसी से एक बार संबंध खराब हो जाए या फिर किसी कार्य के दौरान कोई आधारभूत गलती हो जाए तो कितना भी प्रयास क्यों ना किया जाए, वह पहले जैसा नहीं हो पाता। ठीक है, क्लियर? अब अगला हम दोहा पढ़ेंगे। रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजे डारी, जहाँ काम आवे सुई कहाँ करे तरवारी। कवि रहीम अपने इस दोहे में कहते हैं कि बड़े अर्थात शक्तिशाली हो को सामने देखकर छोटे अर्थात कमज़ोर की उपेक्षा या उसका त्याग नहीं करना चाहिए, क्योंकि जहाँ सुई काम आती है वहाँ तलवार क्या कर सकती है। इस दोहे के माध्यम से कवि ये कहना चाहते हैं कि संसार में मौजूद सभी को अपना अपना महत्व है, सबका अपना अपना कार्य है, कोई दूसरे का स्थान नहीं ले सकता। इसलिए महान एवं बड़े लोगों को देखकर लघु या छोटे लोगों की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उनका कार्य कोई अन्य नहीं कर सकता। यहाँ तक क्लियर है बच्चों? अभी हम अपना दसवां दोहा पढ़ेंगे। रहीमन निज संपत्ति बिना को न विपति सहाय, बिनु पानी जो जलज को नहीं रवि सके बचाए। तो इस दोहे में कवि रहीम कहते हैं कि बिना निजी, निजी मतलब अपनी, बिना अपनी संपत्ति के किसी भी विपत्ति का सामना नहीं किया जा सकता है। अर्थात किसी भी प्रकार की विपत्ति या संकट आने पर व्यक्ति की निजी अपनी संपत्ति ही काम आती है। जैसे बिना पानी वाले कमल को अनेक कोशिशों के बाद भी सूर्य बचा नहीं सकता। कवि का आशय है कि यदि कमल का आधार पानी ही नहीं रहे तो सूर्य उसकी रक्षा किसी भी भांति नहीं कर सकता। ठीक उसी प्रकार बिना निजी संपत्ति वाला व्यक्ति कोई भी विपत्ति या संकट सहने योग्य नहीं होता। तो अब बच्चों, आज का हमारा पाठ का अंतिम दोहा है, ग्यारहवां दोहा। रहीमन पानी राखिए, बिनु पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानुष चून। तो कवि रहीम इस दोहे के माध्यम से यह कहना चाहते हैं कि पानी का अत्यधिक महत्व है और इसके बिना सब कुछ व्यर्थ है। कवि ने यहाँ पानी शब्द का प्रयोग तीन संदर्भों में किया है, मोती, मनुष्य एवं चून। चून होता बच्चों आटा।
कवि का कहना है कि पानी अर्थात चमक के बिना मोती व्यर्थ है। अगर किसी मोती में चमक नहीं होगी तो वो वेस्ट है। पानी अर्थात सम्मान या इज्जत के बिना मनुष्य व्यर्थ है, क्योंकि हर मनुष्य को इज्जत चाहिए ही चाहिए और बिना पानी के चून अर्थात आटा व्यर्थ है। यहाँ कवि पानी की महिमा का बखान करते हुए उसके महत्व को अलग अलग संदर्भों में रेखांकित करता है, यानी कि उल्लेख करते हैं। तो बच्चों ये था हमारा दोहा, दोहे चैप्टर रहीम जी द्वारा रचित। तो मुझे आशा है कि आपको ये ज़रूर समझ आया होगा। Thank you for watching.